Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, hindi शिक्षण विधियों की जो टेस्ट सीरीज चला रखी है उसमें आज आपके लिए लेकर आया हूं टेस्ट नंबर नाइन। इस टेस्ट के बाद में एक और टेस्ट होगा। दस टेस्ट होने के बाद जो सॉल्यूशन की जो क्लास लगाई जाएगी, जितने भी आपके डाउटफुल प्रश्न है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाए आप। बिल्कुल दस टेस्ट के बाद एक डाउटफुल वाले जो क्वेश्चन है उनके लिए सॉल्यूशन क्लास है। साथियों, एक हज़ार प्रश्न मैं आपको कराने वाला हूं, कुल जो जितने भी टेस्ट होंगे उनमें से। तो शुरू करते हैं। एमपी टेट के लिए, रीट के लिए, सी टेट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर आपको सभी टेस्ट सीरीज की पीडीएफ लेनी है तो आप study with PN Lodha नाम से जो टेलीग्राम चैनल बना हुआ है उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक आता है, आराम से सोच समझकर उत्तर दीजिएगा साथियों। सस्वर वाचन का मुख्य उद्देश्य है पढ़ने में आनंद की अनुभूति करना, बच्चों को पढ़ने संबंधी झिझक को समाप्त करना, बोल बोलकर पढ़ना और द्रुत गति से वाचन करना। तो यहाँ देखिए चार विकल्प है, हो सकता है आपको चार ही विकल्प सही लग रहे हो, लेकिन इनमें से आपको एक विकल्प का चयन करना है और वो ही विकल्प चुने जो सही हो। साथियों, राइट आंसर है बच्चों को पढ़ने संबंधी झिझक को समाप्त करना। देखिए सस्वर मतलब स्वर के साथ किया गया वाचन सस्वर वाचन कहलाता है। क्यों करवाया जाता है? ताकि जो पढ़ने संबंधी झिझक है उस झिझक को दूर किया जा सके, उसको समाप्त किया जा सके, इसलिए ही बच्चों से सस्वर वाचन करवाया जाता है। तो दूसरा विकल्प आपका सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न दो देखेंगे। भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण है विद्यार्थियों की को अभिव्यक्ति की आज़ादी, भाषागत शुद्धता पर बल, अध्यापक का एकालाप और श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रचुर उपयोग। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हो सकता है आपको चार ही विकल्प सही लग रहे हो, लेकिन बेस्ट विकल्प का आपको चयन करना है। आदर्श वातावरण आपसे पूछा है भाषा शिक्षण का कि जो बेस्ट चीज़ होती है। तो देखिए यहाँ पर जो प्रथम विकल्प है वो सही है, क्यों है? देखा, विद्यार्थियों को अभिव्यक्ति की आज़ादी मतलब उनको अभिव्यक्त, उनके जो विचार है उसको अभिव्यक्त करने के रूप में वो पूर्ण रूप से अगर वो स्वतंत्र हैं, वो अपने विचारों को बिना किसी निसंकोच से व्यक्त करते हैं, तो वो एक आदर्श वातावरण होता है। उनमें किसी का डर नहीं होना चाहिए साथियों। ये सबसे बेस्ट होते हैं क्योंकि छात्र केंद्रित जो शिक्षण प्रक्रिया है वही बेस्ट मानी जाती है। हालांकि आप कहते हो कि भाई चौथा भी सही है, तो चौथा कब सही होता? जब यहाँ पर प्रथम विकल्प नहीं होता, लेकिन प्रथम है तो प्रथम ही सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीन देखेंगे।
कविता शिक्षण में मौन पाठ वर्जित है क्योंकि, कविता मतलब कि कौन सा शिक्षण हो गया ये, पद्य शिक्षण हो गया ये। इसमें मौन पाठ वर्जित क्यों है? मतलब मौन रहकर बिना होठ हिलाए चुपचाप मन ही मन में पढ़ना मौन पठन कहलाता है। तो वो वर्जित क्यों माना जाता है कविता शिक्षण के अंतर्गत? क्योंकि इससे समय का दुरुपयोग होता है, छात्रों का अवधान बाधित होता है, इससे रसानुभूति में व्यवधान होता है और शिक्षण का प्रवाह समाप्त हो जाता है। तो देखिए मित्रों, यहाँ पर प्रथम विकल्प तो बिल्कुल गलत है, समय का दुरुपयोग होता है, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। अब आपके सामने ये तीन विकल्प बच रहे हैं और इसमें आपको बेस्ट आंसर चुनना है, तो बेस्ट आंसर रहेगा इससे रसानुभूति में व्यवधान होता है, बाधा उत्पन्न होती है। क्योंकि मौन रहकर कविता पढ़ोगे तो फिर उसका सुर लय ताल यति गति वो चीज़ कहाँ गई? जो मज़ा गाने में सुर के साथ होता है वो फिर देखो छोटे बच्चे, आपने देखा होगा ना, छोटे छोटे बच्चे कितने प्यार से गाते हैं, उनको मज़ा आता है कविता बोलने में। तो क्यों आता है? क्योंकि उनको एक तरह से रसानुभूति प्राप्त होती है। अब मन ही मन में कविता बोलना कोई पसंद करेगा क्या? नहीं करेगा। इसलिए ये मौन पाठ कविता शिक्षण में वर्जित होता है। तीसरा विकल्प सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार, भाषा के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो जो कथन सही नहीं है उसका चुनाव कीजिए। भाषा स्वयं में एक नियमबद्ध व्यवस्था है, भाषा की प्रकृति परिवर्तनशील है, भाषा अन्य भाषाओं से भी शब्द लेती है और व्याकरण के आधार पर भाषा का निर्माण होता है। तो देखिए, प्रथम विकल्प, दूसरा विकल्प, तीसरा विकल्प, ये तो भाषा के संबंध में सही है, लेकिन जो चौथा विकल्प है क्या कह रहा है कि व्याकरण के आधार पर भाषा का निर्माण होता है। ऐसा नहीं है साथियों, व्याकरण के आधार पर भाषा का निर्माण थोड़ी होता है, भाषा के आधार पर व्याकरण बनती है मित्रों। इसलिए आपका जो चौथा विकल्प है वो गलत है और यहाँ पर आपको गलत ही देखना था, इसलिए आपका जो चौथा विकल्प है वो सही रहेगा प्रश्न नंबर चार में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पाँच आता है, आप प्राथमिक स्तर पर किस प्रकार के बाल साहित्य का चयन करेंगे? प्राथमिक स्तर पर पूछा है कि जो बाल साहित्य का चयन किया जाएगा वो किस प्रकार का होना चाहिए, जो रोचक हो, जो उपदेशात्मक हो, जिसमें, जिसमें छोटी-छोटी कहानियां हो या जिसमें छोटी कविताएं हो। तो देखिए मित्रों, यहाँ पर जो चार विकल्प है उसमें आंसर रहेगा प्रथम विकल्प, जो रोचक हो। इस प्रकार का बाल साहित्य होना चाहिए बच्चों के लिए जिनमें उनकी रुचि हो। रुचि रहेगी तभी तो वो पढ़ेंगे साथियों, इसलिए आपका प्रथम विकल्प सही है। अब उपदेश छोटे बच्चों को तो क्या दिया जाए, छोटी-छोटी कहानियां हो सकती है, कविताएं हो सकती है, लेकिन रोचक नहीं रहेगी तो क्या मतलब आएगा, इसलिए यहाँ पर आपका प्रथम विकल्प सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट प्रश्न छह आता है, किसी भी भाषाई कुशलता में सबसे महत्वपूर्ण है रटना, सार्थक अभ्यास, अनुकरण की कुशलता और व्याकरण के नियम। देखिए, भाषाई कुशलता में मतलब आप किसी भी भाषा में अगर कुशलता प्राप्त करना चाहते हो तो इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? तो ये जो चार विकल्प है इसमें रटना तो बिल्कुल गलत हो गया। अब व्याकरण के नियम, व्याकरण के नियम से ही भाषा में कुशलता नहीं आती है सिर्फ, उसके लिए सार्थक अभ्यास भी होना आवश्यक है। तो आपका जो दूसरा विकल्प है वो सही रहेगा प्रश्न नंबर छः में, सार्थक अभ्यास वाला। क्लियर है सभी के? नेक्स्ट प्रश्न नंबर सात, हिंदी भाषा के आकलन में सबसे महत्वपूर्ण है बच्चों के लिखित कार्य का अवलोकन करना, बच्चों द्वारा कहानी का निर्माण करना, बच्चों द्वारा, ये दो बार टाइप हो गया सॉरी, तो एक विकल्प को हटा दे आप, और बच्चों के भाषा प्रयोग का अवलोकन, और आप एक और विकल्प जोड़ लीजिए, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आकलन के संबंध में सबसे इम्पोर्टेंट है वो रहेगा आपका बच्चों के भाषा प्रयोग का अवलोकन करना। आपको भाषा का आकलन करना है बच्चों की, तो फिर जो जिस भाषा का प्रयोग बच्चे करते हैं उसका आपको अवलोकन करना चाहिए, तब ही वास्तविक भाषा का आकलन होएगा। तो चौथा विकल्प यहाँ पर सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ, हिंदी भाषा केवल संप्रेषण का माध्यम नहीं है बल्कि वह अन्य विषयों को समझने का भी माध्यम है, गंभीर चुनौतियों का कारण भी है, व्याकरण का अनुगमन करने का कार्य भी करती है और अनेक समस्याओं का कारण है। तो साथियों देखिए, यहाँ पर आपको बेस्ट विकल्प का चयन करना है और आपका जो राइट आंसर है वो रहेगा अन्य विषयों को समझने का भी माध्यम है। भाई हिंदी भाषा केवल संप्रेषण, संप्रेषण मतलब विचारों का आदान प्रदान ही नहीं करती, बल्कि अन्य विषयों को समझने का भी ये माध्यम है साथियों। प्रथम विकल्प सही है इसमें प्रश्न नंबर आठ में। नेक्स्ट प्रश्न नौ, हिंदी भाषा में पाठ योजना का आविर्भाव किससे हुआ? संरचनात्मक मनोविज्ञान से, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान से, प्रक्रियात्मक मनोविज्ञान से और मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान से। तो साथियों देखिए, पाठ योजना का निर्माण किया जाता है गेस्टाल्ट मनोविज्ञान पर आधारित है ये। गेस्टाल्ट मनोविज्ञान ने एक शिक्षण सूत्र दिया था पूर्ण से अंश की ओर, और पाठ योजना भी किस शिक्षण सूत्र पर आधारित होती है? पूर्ण से अंश की ओर। इसलिए आपका जो दूसरा विकल्प है वो सही रहेगा प्रश्न नंबर नौ में। नेक्स्ट प्रश्न दस, हिंदी शिक्षण में निम्न में से कौन सी विशेषता रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि की नहीं है? तो देखिए, रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि, शाखीय अभिकर्मित अनुदेशन, फिर अवरोही अभिकर्मित, फिर मैथमेटिक्स अभिकर्मित, तो ऐसे ये चार पांच प्रकार की अभिकर्मित अनुदेशन विधि है साथियों। इसमें आपसे यहाँ पूछा है रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि की विशेषता नहीं है।
विकल्प है, इसमें पदों का आकार छोटा होता है, यह एक ही दिशा के छात्रों को ज्ञानार्जन कराता है, एक ही दिशा में। यह छोटी कक्षा हेतु अधिक उपयोगी है और इसमें त्रुटियों को अत्यधिक महत्व दिया जाता है। तो साथियों, जो रेखीय अभिकर्मित अनुदेशन विधि की विशेषता नहीं है वो रहेगा, इसमें त्रुटियों को अत्यधिक महत्व दिया जाता है, ये इसकी विशेषता नहीं है। भाई इसमें पदों का आकार तो छोटा होता ही है, कक्ष छोटी कक्षाओं के लिए भी ये उपयोगी है और छात्रों को एक दिशा में यहाँ पर ज्ञानार्जन कराया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उनकी जो त्रुटियाँ हैं उनको बहुत ज़्यादा महत्व देंगे। तो चौथा विकल्प आपका यहाँ पर सही रहेगा प्रश्न नंबर दस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह, रॉबर्ट मेगर की विधि का उपयोग किया जाता है भावात्मक उद्देश्यों को, ज्ञानात्मक उद्देश्यों को, उपरोक्त दोनों में और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो साथियों रोब, रॉबर्ट मेगर की जो विधि है उसका उपयोग किया जाता है ज्ञानात्मक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए। जो ज्ञानात्मक उद्देश्य है उनकी प्राप्ति के लिए ही रॉबर्ट मेगर विधि का प्रयोग करते हैं। विकल्प दूसरा आपका यहाँ पर सही रहेगा प्रश्न नंबर ग्यारह में। नेक्स्ट प्रश्न बारह, चित्रों पर प्रश्न करके रचना का शिक्षण देना कौन सी विधि है? शब्द प्रदान विधि, उद्बोधन विधि, चित्र रचना विधि और खेल विधि। तो साथियों चित्रों पर प्रश्न करके रचना का शिक्षण, तो यहाँ तो बिल्कुल इजी प्रश्न है, आसानी से आप समझ सकते हो क्या कहा जाता है उसको, चित्र रचना विधि। चित्रों चित्र दिखाए जाते हैं, फिर उनसे संबंधित प्रश्न किए जाते हैं और फिर रचना करवाई जाती है, तो इसको ही कहा जाता है चित्र रचना विधि। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेरह आता है साथियों, बाल सभाएँ प्राथमिक स्तर पर आयोजित करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? जो बाल सभाएँ आयोजित की जाती है पीएस लेवल पर, बाल सभाएँ सभी जानते हो जिसमें अंत्याक्षरी वगैरह, कोई गेम वगैरह ऐसा खिलाया जाता है या फिर कोई वाद विवाद प्रतियोगिता इस तरह से करवाई जाती है। तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? मौखिक अभिव्यक्ति प्रशिक्षण, लिखित अभिव्यक्ति प्रशिक्षण, श्रवण कौशल प्रशिक्षण और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों सभी को पता होगा कि बाल सभाओं में मौखिक अभिव्यक्ति प्रशिक्षण ही कराया जाता है। मौखिक अभिव्यक्ति का मतलब क्या है? छात्र बोल करके, ठीक है, जो उसको याद होता है उसको बोलता है छात्र और सभी सुनते हैं। तो यहाँ पर सभी छात्र एक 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 करके बोलते हैं, इसलिए मौखिक अभिव्यक्ति प्रशिक्षण इसका सही आंसर रहेगा। अब ऐसा तो ये नहीं कि लिख लिख के सब आंसर देंगे कि सर मुझे ये याद है, ऐसा नहीं, बोल करके करते हैं, इसलिए प्रथम विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न चौदह, छात्रों को हिंदी साहित्य के इतिहास की रूपरेखा से परिचित करवाना किस प्रकार का उद्देश्य है? तो हिंदी साहित्य के इतिहास की रूपरेखा से परिचित करवा रहे हो, कौशलात्मक, सर्जनात्मक, रचनात्मक और ज्ञानात्मक। साथियों परिचित कोई किसी भी चीज़ से जब करवाया जाता है तो उसको शामिल किया जाता है ज्ञानात्मक उद्देश्य में। किसी भी चीज़ की पहचान करना किसके अंतर्गत आ जाता है? ज्ञानात्मक उद्देश्य के अंतर्गत आ जाता है। चौथा विकल्प सही है।
नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह, कविता का अर्थ है रागात्मक वृत्तियों का संशोधन, जीवन की समालोचना, संगीतमय विचार अभिव्यक्ति और सभी। तो साथियों देखिए, कविता में ये सभी चीज़ें आ जाती है, रागात्मक वृत्तियों का संशोधन, जीवन की समालोचना, संगीत में विचार अभिव्यक्ति, ये सभी चीज़ें कविता के अंतर्गत आ जाती है, इसलिए जो चौथा विकल्प है वो राइट रहेगा प्रश्न नंबर पंद्रह में। नेक्स्ट प्रश्न सोलह है, निम्न में से किस प्रणाली का प्रयोग व्याकरण की शिक्षा प्रदान करने के लिए नहीं किया जाता है? तो जिस विधि से व्याकरण की शिक्षा नहीं दी जाती है उसका चयन करो। सूत्र विधि, भाषा संसर्ग विधि, निगमन विधि और प्रयोगशाला विधि। तो देखिए, सूत्र विधि से भी व्याकरण की शिक्षा दी जाती है, भाषा संसर्ग विधि से भी दी जाती है, निगमन विधि से भी दी जाती है, लेकिन प्रयोगशाला विधि से व्याकरण की शिक्षा नहीं दी जाती है। और यहाँ पर क्या पूछा है कि कौन सी विधि से व्याकरण की शिक्षा नहीं दी जाती है, तो चौथा विकल्प ही सही रहेगा प्रश्न नंबर सोलह में साथियों। नेक्स्ट प्रश्न सत्रह, कवित्व विधि कहते हैं वाक्य शिक्षण विधि को, करो और सुनो विधि को, देखो और कहो विधि को, और इनमें से कोई नहीं। तो साथियों कवित्व विधि कहा जाता है वाक्य शिक्षण विधि को ही कवित्व विधि के नाम से जाना जाता है। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न नंबर सत्रह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठारह है, अपने भावों एवं विचारों की कलात्मक अभिव्यक्ति किससे की जाती है? पठित रचना, लिखित रचना, एक व दोनों और किसी से नहीं। तो साथियों देखिए, जो भावों और विचारों की अभिव्यक्ति करे तो दोनों से की जाती है, लेकिन कलात्मक अभिव्यक्ति की अगर बात करें तो कलात्मक अभिव्यक्ति तो लिखित रचना से ही की जाती है। मित्रों आपने देखा होगा कि जब आप कोई भी चीज़ लिखते हो तो आप उसको अच्छे शब्दों में लिख सकते हो, लेकिन उसी चीज़ को जब मौखिक रूप से बोला जाता है तो आप उतनी अच्छी तरह से उसको प्रस्तुत नहीं कर सकते हो। इसलिए कलात्मक अभिव्यक्ति किससे होती है? लिखित रचना से। दूसरा ही विकल्प सही है इसमें। नेक्स्ट प्रश्न नंबर उन्नीस, मौखिक अभिव्यक्ति के विकास में सहायक विधियों में निम्न में से कौन सी शामिल नहीं है? कहानी कथन, चित्र वर्णन, सांस्कृतिक कार्यक्रम और यांत्रिक अभ्यास। तो साथियों देखिए, मौखिक अभिव्यक्ति की बात की जा रही है यहाँ पर, और कल मैंने एक क्वेश्चन कराया था आपसे कि कौन से कौशल को यांत्रिक कौशल कहा जाता है, तो उसमें आंसर था लेखन कौशल। और यहाँ पर मौखिक अभिव्यक्ति के विकास में कौन सा सहायक नहीं है? यांत्रिक अभ्यास, क्योंकि यांत्रिक अभ्यास किसमें सहायक है? लेखन, जो लिखित अभिव्यक्ति है उसमें ये सहायक है साथियों, ये मौखिक में नहीं है, इसलिए चौथा विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न नंबर उन्नीस में। आप कमेंट करके जाइए साथियों कितने प्रश्न आपके सही होते हैं, और बिल्कुल हमें सपोर्ट दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके, हमें अच्छा अनुभव होता है कि भाई लोग हमसे जुड़े हैं। आज का अंतिम प्रश्न नंबर बीस देखेंगे साथियों। बीसवां प्रश्न है, केंद्रीय भाव ग्रहण प्रश्न पूछे जाते हैं कविता शिक्षण में, गद्य शिक्षण में, कहानी शिक्षण में और निबंध लेखन में। तो साथियों, केंद्रीय भाव ग्रहण प्रश्न पूछे जाते हैं कविता शिक्षण में, जो कि पद्य शिक्षण के अंतर्गत आती है। तो साथियों, पद्य शिक्षण में या कविता शिक्षण में केंद्रीय भाव प्रश्न पूछे जाते हैं। सुबह आपके नौ बजे वीडियो आ रहा है सामाजिक बुराइयों के संबंध में, जो लेवल एक और लेवल दो के लिए बहुत ही उपयोगी है, जरूर अटेंड करें। पूरा टॉपिक मात्र दस प्रश्नों में क्लियर होने वाला है आपका। तो सुबह नौ बजे का टाइम भी याद रखना। बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने वीडियो को पूरा देखा। कमेंट करके जाए जितने प्रश्न सही होते हैं। मिलते हैं सुबह नौ बजे वाले वीडियो में।